नमस्कार आप देख रहे हैं SPN 9 News और आपके साथ नहीं हूँ फिजा काजमी कॉंग्रिस के आसंतुष नेताओं की चुनौती ने पार्टी महासची प्रियांका गांधी वाडरा को चुनाओ अभ्यान को गती देने के लिए अंतहे उत्तर प्रदेश से बहार निकाले पर बाध्य कर दिया है प्रियंका ने सोंबार को असम के दौरे के साथ इसकी शुरुबात कर दी साफ संकेत हैं कि पांच राज्य की चुनाव अभ्यान के दारान इस बार उनकी सक्रियता पहले से कहीं ज्यादा दिखाई देगी चुनाव मैदान में प्रियंका की सक्रियता सीधे तोर पर राखुल गांदी के हाथ मजबूत करने का इस पश्ट संकेत मानी जा रही है पांच राज्य में चुनावी सरगर्मी के बीच पार्टी नेतरित्व विशेश कर राखुल गांधी पर आसंतुष नेताओं का हमला बढ़ता जा रहा है चौतरफा बढ़ती चुनावतियों के बावजूद पार्टी का शीश नेतरित्व जवाबी आक्रमक्ता दिखाना मोनासिब नहीं समझ रहा है चुनावी अभियान में प्रियंका की बढ़ी बहागीदारी असंतुष नेताओं के अभियान से हो रहे नुकसान को थामने की कोशिश है राखुल तीन दिन से दक्षिन के तीन चुनावी रज्यों केरल, पुडुचेरी और तमिलनाडू के दोरे पर है वही प्रियंका ने असं में अभियान के शुरुआत कर आसंतुष्ट खेमे को साफ संदेश दे दिया है कि कॉंगरिस में राखुल को कमजोर करने के प्रतियक्ष या अप्रतियक्ष प्रियास का वो डटकर मुकाबला करेगी कॉंग्रिस नेतरित्व के लिए असम का चुनाव एहम इसलिए भी है कि वहाँ पार्टी का बीजेपी से आमना सामने का मुकाबला है बोलोलेंड पीपल्स फ्रंट ने एंडिये को छोड़ कर कॉंग्रिस के साथ असम में गडबंधन का फैसला किया है इस सुबे का चुनाव काफी रोचक हो गया है पार्टी नेतरित्व के मौझूदा भरोसेबंद लोगों में शामिल कॉंग्रिस के एक वरिष्ट पताधिकारी ने अनौपचारिक चर्चा में कहा कि जम्मू में जमावले के बाद आसंतुष नीताओं को चुनावी रज्यों म पार्टी को मजबूत करने की सलहा दी गई प्रियंका के कमाख्य मंदिर के दर्शन के बाद असं के चुनाव अभ्यान का आगाज करना ये साफ जाहिर करता है कि कॉंग्रिस हाई कमान के लिए सूबे में सियासी काम्याबी हासिल करना कितना एहम है असंतुष नेताओं के आ हद निरनायक होगा अकसर चुनाव के दारान संबंदित राज्यों से प्रियंका की सभाओं के लिए मांग और आग्रे आते रहे हैं अगर कुछ अपवादों को छोड़ें उन्होंने उत्तर प्रदेश से बाहर आने में ज्यादत दिल्चस्पी नहीं दिखाई अभी चौर है कि प्रियंका ने इस बार चुनाव अभियान के शुरुवाती दिनों में ही मैदान में उतरना जरूरी समझा फिल्हाला भी के लिए इतना ही लेकिन देश और दुनिया की तमाम बाकी खबरों के लिए आप जुड़े रहे हैं SPN 9 News के साथ